भारत समेत दुनिया भर के कई देशों में वायु प्रदूषण आधुनिक दौर की एक बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है। इस कड़ी में भारत सरकार दिल्ली और मुंबई के बीच नया एक्सप्रेसवे लाने की तैयारी कर रही है। दोनों शहरों के बीच बनने वाला ये एक्सप्रेसवे इलेक्ट्रिक होगा। हाइड्रोलिक ऑनर्स ट्रेवलर एसोसिएशन की एक गैदरिंग में केंद्रीय मंत्री nitin gadkari ने यह जानकारी दी। गडकरी ने कहा कि इस हाईवे पर ट्रॉली बस और बड़े वाहनों को ट्रॉली ट्रक ऑपरेट करने के लिए परमिट दिया जाएगा। इस मीटिंग के दौरान गडकरी ने कहा, हमारी योजना है कि दिल्ली से मुंबई के बीच इलेक्ट्रिक हाईवे बनाया जाए। ट्रॉली बस की तरह ट्रॉली ट्रक भी रन की जा सके। आपको बता दें, ट्रॉली बस एक इलेक्ट्रिक बस होती है जो ओवर हेड यानी ऊपर से जाने वाले इलेक्ट्रिक तारों से संचालित होती है। इलेक्ट्रिक हाईवे पर वह सड़क है जो इस रोड पर चलने वाले वाहनों को ओवरहेड इलेक्ट्रिक वायर से पावर सप्लाई करती है, यानी इस पर चलने वाले वाहन ऊपर से गुजरने वाले तारों से चार्ज हो सकते हैं।